Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। आज का काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है क्योंकि इसमें हम डिस्कस करेंगे previous year question paper जो आपके सोशल वेलफेयर एग्जाम का था। ऑल्दो आपको ये याद रखना है कि ये वाला जो पेपर आया था ये आपके डिपार्टमेंट का एग्जाम नहीं था, ये किसी और डिपार्टमेंट की पोस्ट आई थी, लेकिन पोस्ट जो थी वो सोशल वेलफेयर की ही थी। अभी आपके लिए कैसे रेलिवेंट है क्योंकि इनका जो सिलेबस है उसके काफ़ी यूनिट्स आपके सिलेबस से मिलते जुलते हैं। जैसे आपका यूनिट वन हो गया, फिर आपका ग्लोबल वार्मिंग वाला हो गया, ट्रैफिकिंग वाला हो गया, ह्यूमन राइट्स, वुमेन राइट, तो काफ़ी चीज़ें हैं जो आप लोगों की सेम है। तो इस पेपर से देखने से आपको क्या हो जाएगा, आपको एक आइडिया हो जाएगा किस लेवल के क्वेश्चन सेट होते हैं, एंड then आपको ये भी पता चलेगा कि आपकी जो प्रिपरेशन है अभी तक की वो सही डायरेक्शन में जा रही है या नहीं। ठीक है, तो ये भी आपको और एक बात इसमें याद रखनी होगी, ये जो एग्जाम हुआ था, ये पोस्ट जो थी that was a one notch higher than your post. ठीक है, ग्रेड पे के हिसाब से इनकी जो पोस्ट थी वो आपकी पोस्ट से थोड़ा ये थी, एक लेवल अप थी। लेकिन ये एग्जाम 2015-16 में हुआ था, तो consider this thing in your mind, ये 2024 है, तो हो सकता है आपकी जो डिफिकल्टी लेवल हो इस पेपर जितनी हो या इससे ज़्यादा हो, इससे कम की आप एक्सपेक्ट नहीं करना। ठीक है, अगर आप पहली बार मेरी चैनल को देख रहे हैं तो do like share and subscribe to this channel. मैं यहाँ पे कोर्सेज लेके आती हूँ, हमारा करंटली स्पेशलाइजेशन कंप्लीट होने वाला है, प्लस मैं जीके का कोर्स लेके आ रही हूँ जिसमें हम कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे हैं अभी। ठीक है, अगर आपको मेरे वीडियोस का पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आपको टेलीग्राम लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आपको मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा और वहां से वो सारे पीडीएफ्स आप देख सकते हैं। अब इस ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए ये वाला सेशन, तो एंड तक आप ज़रूर ये वीडियो देखेंगे क्योंकि हर क्वेश्चन के बाद हम ये भी डिस्कस करेंगे कि हमने ये जो चीज़ है कहाँ पढ़ी हुई है। मेजॉरिटी ऑफ जो थिंग्स है, majority of the question that will come across in this paper, हमने वो ऑलरेडी अपने वीडियोज या अपने पीडीएफ में डिस्कस किया हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला आपका यहाँ से क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आपके हिस्ट्री का पार्ट है, ठीक है, तो वो हमने नहीं पढ़ा है। मैं स्पेसिफिकली वो वो क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करूंगी जो क्वेश्चन हमने कवर किया है अपने वीडियोस में, ठीक है, और जिसका पीडीएफ मैंने आपको दिया हुआ है। तो पहला जो क्वेश्चन है ये मैरिज चैप्टर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है Draupadi's marriage in the epic Mahabharata would be an example of which type of the following marriages. ठीक है, तो ये जो टाइप ऑफ मैरिजेस है ये हमने सारी पढ़ी हुई है। मैंने आपको सरोरल पॉलीगैमी भी पढ़ाया है एंड आपको फ्रेटर्नल पॉलीएंड्री भी पढ़ाया है। तो क्या होता है फ्रेटर्नल पॉलीएंड्री, जिसमें एक लड़की होती है एंड काफी लड़के होते हैं, that is जो पॉलीएंड्री। इसका ऑपोजिट क्या होता है, पॉलीगाइनी। ये चीजें हमने पढ़ी हैं अपने वीडियोस में इस चैप्टर में। एंड फ्रेटर्नल क्या होता है, जब वो लड़के आपस में भाई होंगे तो उसको non fraternal type of polyandry बोला जाता है। तो द्रौपदी ने जो शादी की थी महाभारत में, इतना बेसिक आपको पता होगा कि पांडवा ब्रदर्स के साथ उनकी शादी हुई थी द्रौपदी की, ठीक है, ये हमने हिस्ट्री बुक्स में बचपन से पढ़ा है। तो आपकी जो नॉलेज आप कहीं से भी कभी भी कुछ भी पढ़ते हो वो आपकी यूटिलाइज कहीं ना कहीं इन एग्जाम्स में हो जाती है। तो उनने शादी की थी ब्रदर्स से, पांच ब्रदर्स से, तो वो किस टाइप की शादी होगी फिर, फ्रेटर्नल पॉलीएंड्री। तो ये हमने अपने नोट्स में पढ़ा हुआ है, यहाँ पे आप ये देख सकते हो। अगर मैं यहाँ पे फ्रेटर्नल सर्च करती हूँ।
मैंने आपको बताया हुआ है टू टाइप्स ऑफ पॉलीएंड्री होती है, आपकी फ्रेटर्नल पॉलीएंड्री है या आपकी नॉन फ्रेटर्नल पॉलीएंड्री है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगी। तो वापस चलते हैं क्वेश्चन पेपर की तरफ। What does the term global warming mean? तो ये वाला क्वेश्चन कहाँ से आया है? ये वाला क्वेश्चन आया है आपके क्लाइमेट चैप्टर से। तो ग्लोबल वार्मिंग हमने पढ़ा है। ग्लोबल वार्मिंग जहां मैंने डिटेल में पढ़ा है, you remember मैंने आपको सेपरेटली सारा ग्लोबल वार्मिंग का जो प्रोसीजर है वो एक्सप्लेन किया, ग्लोबल वार्मिंग होता क्या है। तो अब आप मुझे बोलो उसमें से, इसमें से कौन सी चीज़ जो है वो सही होगी? इंक्रीज इन टेम्परेचर, हाँ होती है, ग्लोबल वार्मिंग हो गया increase in temperature. Over use of natural gas, ये हमने कहीं नहीं देखा। Unplanned decomposition of organic waste which produces poisonous methane gas, ये भी हमने एज इन डिटेल में नहीं कहीं पे देखा। अब जहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग होगी, सबसे पहली मेन चीज हमने क्या देखी, जो concentration of green house gases है वो बढ़ जाती है। तो यहाँ पे over production of the green house gases, जो मेरे रेगुलर वॉचर्स हैं, अगर आप लोग ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे तो इस बात का मुझे बड़ा ही गुस्सा आएगा, क्योंकि ये स्लाइड मैंने आपको पूरा ग्लोबल वार्मिंग जो है अच्छे से सारा एक्सप्लेन किया है और इन डिटेल हमने ये अपने नोट्स में देखा हुआ है, इन डिटेल हमने उन वीडियोज में देखा हुआ है कि ग्लोबल वार्मिंग का सारा जो चीज़ है वो कैसे होती है एंड ग्रीन हाउस गैसेस का क्या रोल है इसमें। तो इसका आंसर होगा over production of green house gases. ये चीज़ भी हमने अपने वीडियोज में डिस्कस की है इन डिटेल, जिसने वो वीडियो नहीं देखा तो आप मेरा क्लाइमेट चेंज वाला वीडियो जो है वो देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हमारा what does the Latin term justitia convey, ठीक है। हमने कहीं डायरेक्टली ये नहीं पढ़ा है जस्टिशिया क्या होता है, हो सकता है इनके सिलेबस में किसी और चैप्टर में ही आता हो, लेकिन यहाँ पे मैं इसलिए कंफ्यूज हूँ क्योंकि जस्टिसिया आपका जस्टिस से रिलेटेड होता है और यहाँ पे आप उसको आइडिया ऑफ जज हो सकता है दे सको, लेकिन आंसर मैंने आइडिया ऑफ बाइंडिंग रूल्स लिखा हुआ है। तो for now you can skip this question, ये मैं बाद में देख के आपको बता दूंगी। अब आप चलो फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ, जो कहता है which of the following tribes does not follow the maternal the matrilineal kinship system. अब मैंने आपको एक बात बताई है, ये जो कीवर्ड्स है, नॉट कहाँ पे लिखा है, करेक्ट इनकरेक्ट कहाँ पे लिखा है, मैंने आपको एमसीक्यूज में बताया था कि इन चीज़ों पे आप फोकस करोगे क्योंकि अदरवाइज आपका जो सारा क्वेश्चन है वो अलग हो जाएगा। अब आप बोलो मैट्रिलिनियल किनशिप सिस्टम, मैं आपको अपने नोट्स एक बार दिखा देती हूँ इसके फिर से, ठीक है। हम ये इसमें सर्च करते हैं मैट्री, ये दिखाने का मकसद क्या है, एक तो आपको क्लियर हो जाए कि हम सही चल रहे हैं, मेरे नोट्स में चीज़ें कवर्ड हैं, एंड then आपको ये भी पता चले कि आपको रिवीजन कितना डीपली करना है और आपको अगर आप इन नोट्स में से अपने नोट्स निकाल रहे हो आपको कैसे चीज़ें नहीं छोड़नी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको मेट्रियार्कल का लिखा हुआ है। मेट्रियार्कल क्या होता है, उसमें कौन कौन सी फैमिली आ गई आपकी, Nairs of Malabar, Khasis, Garos living in the Garo hills of Assam, और जो नायर जॉइंट फैमिली है जो कहाँ की है, केरला मलाबार, उनको क्या बोला जाता है, तरवद उनको बोला जाता है, या कहीं पे थरवद भी लिखा होगा, ठीक है। तो ये मेट्रियार्कल फैमिलीज है, तो ऑब्वियसली जहां पे मेट्रियार्कल फैमिली होगी वही मेट्रिलिनियल होगी। तो ये तीनों एग्जांपल्स मैंने आपको एक ही लाइन में नोट्स में बताई हुई हैं, ठीक है। अब आप देखो क्वेश्चन क्या आपसे पूछता है, क्वेश्चन कहाँ गया? वेट, क्वेश्चन क्या आपसे पूछता है, which of the following tribes is not, does not follow matrilineal. तो हमने पता दे, हमने देख लिया गारो भी और खासीज भी, नायर्स भी, सारे आपके मेट्रियार्कल हैं। तो फिर ये मैट्रिलिनियल हाई चांसेस है फॉलो करेंगे मैट्रिलिनियल किनशिप सिस्टम ही, क्योंकि अथॉरिटी जो है वो मदर के पास है। तो कौन सा आपका रह गया? बिल्स ऑफ त्रिपुरा, ठीक है, ये भी क्लियर हो जाएगा। Which of the following statement is not correct about mores and folkways. तो ये भी जो मोर्स एंड फोकवेज का वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप वो जरूर देखो, क्योंकि मैंने इन डिटेल आपको ये सारी चीजें जो है बताई हैं, ठीक है। हमने देखा मोर जो है refer to confirmed norms by individuals, हाँ कंफर्म नॉर्म्स हो सकते हैं ऑल्दो वीक फॉर्म में होते हैं, वाइल जो मोर है वो ज्यादा आपका मोरालिटी के कॉन्सेप्ट से है, ठीक है, ये भी हमने बताया। Dressing sense is an example of folkways, ये भी सही है। ड्रेसिंग सेंस मैंने इनफैक्ट एक एग्जाम्पल ही लिखी है, अगर आप ये वाला मेरी स्लाइड देखो, ये देख लो, जहाँ हमने फोकवेज, अ, ये किया हुआ है डिफाइन, जहाँ पे मैंने किया है, तो वहाँ पे मैंने क्या क्या लिखा था, the ways of eating, talking, dressing, playing. तो ये सारी चीज़ें आपको फोकवेज के एग्जाम्पल्स में ही मिल जाएंगी। तो इससे आपको ये वाला पॉइंट क्लियर हो जाएगा, हाँ ये वाला भी फोकवेज के बारे में सही है। देखो और एक बात हमने फोकवेज की देखी है, they are the weakest norms which are most often violated, ठीक है, and least, uh, likely to carry severe punishment. तो ये फोकवेज के बारे में हमने, मैंने आपको लिखा भी है इन वीडियो से, मैंने एक्सप्लेन भी किया है इन सारी चीज को, चीज़ों को काफ़ी बार। तो उन चीज़ों से आप आराम से ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे कि कौन सी चीज़ इसमें फोकवेज के बारे में और मोर्स के बारे में सही नहीं है। तो folkways have more importance in society when compare to mores, या both folkways and mores are informal social controls, ये भी सही है, ठीक है। फोकवेज का ज्यादा इंपॉर्टेंस है क्या सोसाइटी में व्हेन कंपेयर टू मोर्स? ये दोनों आपके नॉर्म्स होते हैं। फिर ये डिफर कैसे करते हैं कि पनिशमेंट सीवियर किसमें ज्यादा है, अडहेरेंस किसकी ज्यादा है। अगर मोर्स आप नहीं मानते हो सोसाइटी के, उसकी पनिशमेंट ज्यादा सीवियर है, हमें ज्यादा स्ट्रिक्टली मोर्स फॉलो करने होते हैं, तो इट इटसेल्फ इज एविडेंट कि दैट मीन्स मोर्स जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे फोकवेज से, फाइन। इसीलिए मैं आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पे भी ध्यान देती हूँ, आपको एक कॉन्सेप्ट बार-बार बताती हूँ, एक चीज तोड़-तोड़ के बताती हूँ, ताकि आप ऐसे क्वेश्चंस टैकल कर पाओ। अब देखो क्वेश्चंस का लेवल क्या है, आप जैसे बोलते हो कि मैं आपको ज्यादा पढ़ा रही हूँ या ज्यादा बोल रही हूँ, तो क्वेश्चन आपको फैक्चुअल बेस भी आ सकता है, क्वेश्चन आपको कंसेप्चुअल बेस भी आ सकता है। ये जो फोकवेज और मोर्स का, अ, ये है क्वेश्चन है, ये कंप्लीटली कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको ऐसे क्वेश्चंस भी वहां पे हैंडल करने आने चाहिए। देखते हैं next question, Niti is doing research on socialization और उनके हिसाब से socialization के इंपॉर्टेंट बिहाइंड फैक्टर्स, जो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं socialization के behind, that are your religion and law, ठीक है। तो ये कौन सी टाइप की जो है थियोरी वो फॉलो कर रही हैं। अब देखो ऑल्दो आप मुझे बोलते हो कि मैं ज़्यादा पढ़ा रही हूँ, मैं यू, हम यूपीएससी के लिए नहीं पढ़ रहे, हम पीएससी एग्जाम्स के लिए नहीं पढ़ रहे, हम केएस के लिए थोड़ी पढ़ रहे हैं, इतने सारा हम कैसे याद रखेंगे। अब देखो मेरा इतना पढ़ाने के बावजूद भी ऐसे क्वेश्चंस आप देखोगे जो मैंने भी आपको नहीं पढ़ाए होंगे, ठीक है।
तो ये वाले वो, ये वैसा क्वेश्चन है क्योंकि ये थियरी जो है हमने socialization थियरी में डिस्कस नहीं करी है, ये नाम, ठीक है। अब ये क्वेश्चंस आपको कैसे सॉल्व करने हैं, जो भी मैं आपको कंसेप्ट देती हूँ सोशियोलॉजी का वो मैं इसीलिए देती हूँ ताकि आप ऐसे क्वेश्चन जो है वो नाम से देख के थोड़ा बहुत इंटेलिजेंट गेसिंग से सॉल्व कर पाओ। इसीलिए अगर स्टूडेंट्स को लग रहा होगा कि वो सिर्फ मेरा पीडीएफ देखेंगे एंड वहां से बाद में रट लेंगे चीजें तो that would suffice, तो ये गलत है। आपको वीडियो जरूरी देखने हैं क्योंकि वीडियो से आपको कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग मिलती है। एंड अगर मैंने, अ, पीडीएफ पे कोई अगर शॉर्ट फॉर्म में वर्ड लिखा होगा उसको मैं अपने वीडियो में in detail with examples explain करती हूँ, और मेरी आपकी दी हुई एग्जाम्पल जो मैंने आपको दी है उसके बेसिस पे भी एक क्वेश्चन आया है, वो हम आगे देखेंगे। अब coming back to this question, हमें पता है सोशो साइकोलॉजिकल, सोशो ये सोसाइटी से रिलेटेड कुछ होगा एंड साइकोलॉजिकल ये आपके माइंड बिहेवियर उन सब चीजों से रिलेटेड होगा। सोशो बायोलॉजिकल, सोशो अगेन आपका सोसाइटी, बायोलॉजिकल ये आपके बायोलॉजिकल एस्पेक्ट से कुछ रिलेटेड होगा, ठीक है, बॉडीली फंक्शंस, ऑर्गन्स, वैसा कुछ होगा इसमें। फंक्शनिंग थियरी, हमने फंक्शनिंग थियरी एज सच कहीं पढ़ी नहीं है, इन्हें ऑप्शंस कहाँ से बनाए हैं इनकी मर्जी है। हमने लेकिन फंक्शनल थियरी पढ़ी है और हमें पता है फंक्शनल थियरी क्या होता है। मैंने आपको बार बार ये चीजें एक्सप्लेन करी है फंक्शनल थियरी, सोशियोलॉजी में फंक्शनल थियरी का मतलब क्या होता है, ठीक है, कि हर पार्ट ऑफ द सोसाइटी जो है वो फंक्शनल है for the stability of the society as a whole, ठीक है। एंड जो पार्ट्स हैं वो काम करते हैं आपस में in coordination with each other. And last one is structural theory. पहले ही आप रूल ऑफ एलिमिनेशन से दो ची-, दो ऑप्शन आराम से रूल आउट कर पाओगे। ना ये सोशो साइकोलॉजिकल थियरी है क्योंकि कहीं पे माइंड बिहेवियर की बात नहीं आ रही है, ना ये सोशो बायोलॉजिकल थियरी है क्योंकि कहीं पे हमने कोई ऑर्गन रिलेटेड या बॉडीली रिलेटेड ऐसी कोई चीज नहीं पढ़ी है। अब we are left with two options, functioning theory and structural theory. That means आपका ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का चांस 50% करेक्ट हो जाता है। तो ऐसे वाले क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करो जिसमें एटलीस्ट 50% चांसेस है कि you can be correct, ठीक है। अब आप क्या करोगे, फंक्शनिंग थियरी इन्हें लिखा है, इन्हें फंक्शनल थियरी नहीं लिखा है, तो हो सकता है ये ट्रिक क्वेश्चन हो, फंक्शनिंग इन्हें वैसे ही लिख दिया हो। एंड स्ट्रक्चरल थियरी देखो, इसने बेसिकली यहाँ पे क्या कहा है, जो socialization है उसके इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होने चाहिए रिलीजन एंड लॉ। तो कहीं ना कहीं ये आपके सोसाइटी के स्ट्रक्चर से रिलेटेड है, सोशल स्ट्रक्चर से। तो आपको सोसाइटी के स्ट्रक्चर के दो इंपॉर्टेंट चीजें पता चल रही हैं, एक रिलीजन और लॉ, कि वो चीजें आपकी socialization के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वहां से करके आप एक इंटेलिजेंट गेसिंग से एटलीस्ट 80% श्योर हो सकते हो कि इसका आंसर स्ट्रक्चरल थियरी होगा। एंड I think इसका आंसर स्ट्रक्चरल थियरी ही है। मैं एक बार ये खुद पहले क्लियर करती हूँ कि इतना मैं आपको बोल रही हूँ। आंसर is D, yes, इसका आंसर स्ट्रक्चरल थियरी होगा, ठीक है। तो जो मैंने आपको अभी तक पढ़ाया है, जो वीडियोस में बार बार बोलती हूँ एंड जो आगे फर्दर मैं रिवीजन सीरीज में भी बोलने वाली हूँ, जिन चीजों से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है, तो आपको ये वीडियोस इसीलिए अच्छे से समझने होंगे। एंड देखो कितनी डिटेलिंग में आपको चीजें समझनी होंगी, आपको सुपरफिशियल नहीं करना है, ऊपर ऊपर से पढ़ो, हाँ आपको पता है मेट्रियार्कल क्या है, मेट्रीलिनियल पता है, ठीक है, but you have to know कौन सी ट्राइब्स वो पैटर्न फॉलो करती हैं, ठीक है, तो आप इस पे मत जाओ कि मैं आपको ज़्यादा पढ़ा रही हूँ। अगर आपको मेरा लेवल पढ़ाने का थोड़ा लग रहा है कि मैं ज़्यादा चीज़ें बोल रही हूँ, तो आप अप करो अपना गेम, थोड़ा ऊंचे लेवल के आ जाओ, क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चंस होंगे वो ऐसे टाइप के होंगे या इससे आपको हाई लेवल के क्वेश्चंस ही मिलेंगे। एंड स्पेशलाइजेशन जो है इसमें आपके सिक्सटी मार्क्स है, तो ये सिक्सटी मार्क्स आई होप कि आप आराम से ले पाओ। फिर ये हमारा नहीं है, ये भी हमने नहीं पढ़ा, हिस्ट्री का पार्ट है। फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखते हैं। मैं वही क्वेश्चन डिस्कस कर रही हूँ स्पेशलाइजेशन के, जो इनका और हमारा सिलेबस जिसका सेम है, ठीक है, क्योंकि स्पेशलाइजेशन में इनको सोशल वर्क, फिलेंथ्रोपी वगैरह ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने नहीं पढ़ी हैं, वो हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है, तो वो क्वेश्चंस देख के आप जो है वो डिमोरलाइज नहीं होना। अब क्वेश्चन है which among the following is the first agent of socialization that children are exposed to after family. तो हमने socialization पढ़ी है, थियरीज वगैरह सारी पढ़ी है, उसमें हमने एजेंट्स ऑफ socialization पढ़ा है, एजेंट्स ऑफ socialization. तो वहां पे वीडियो में मैंने आपको बताया था इंपॉर्टेंट एजेंट्स क्या हैं। आपकी फैमिली जो है, आपकी इमीडिएट फैमिली, आपके फर्स्ट जो फैमिली होती है वो आपको सबसे पहले सोशलाइज करती है, उसके बाद आपकी socialization आपके स्कूल से होती है, ठीक है। ये हमारे एग्जाम्पल्स में मेंशन्ड है। अगर हम socialization थियरी में आपको दिखाऊं, socialization, जस्ट वेट, socialization ये है ना, ठीक, ये एग्जाम्पल हो गए। During this phase more than family some other agents of socialization like school and friends group, ठीक है, begin to play role in socializing the child. अब हमें देखना है स्कूल एंड फ्रेंड्स ग्रुप से इंपॉर्टेंट क्या है, तो ये तो कॉमन सेंस है कि स्कूल, अब जब बच्चा जाएगा, छोटा बच्चा स्कूल नर्सरी क्लास से जाता है ना, उस क्लास में उसका कोई फ्रेंड्स का ग्रुप नहीं ऐसा होता है जिससे वो सोशलाइज हो जाएगा। वो बाद में जब थोड़ा यंग हो जाता है, एडल्ट socialization उसका पार्ट बनेगा, फाइन। लेकिन प्राइमरी फैमिली के बाद आपकी कौन सी socialization होगी, आपकी स्कूल की socialization होगी। ये सारी चीजें चीजें जो है हमने वीडियो में कंसेप्चुअली डिस्कस करी हुई हैं। फिर आगे चलते हैं। Which of the following characteristics are the characteristics of association? तो we feeling नहीं, we feeling मैंने आपको बार बार कहा है किससे रिलेटेड है, आपके कम्युनिटी से। गोल ओरिएंटेड ये आपको एसोसिएशन में स्टार्टिंग में ही मिलेगा मेरे, क्योंकि गोल ओरिएंटेड जो है एसोसिएशन किसी गोल के लिए बनती है। जैसे मैंने आपको वीडियोस में क्या कहा था कि जैसे फुटबॉल एसोसिएशन बनती है तो फुटबॉल की एडवोकेशन के लिए बनती है, ठीक है। रैशनल रिलेशनशिप, हाँ, उन क्योंकि फॉर्मल कुछ रूल्स एंड रिटर्न रेगुलेशंस होते हैं जिनके तहत उनका रिलेशनशिप बनता है। कम्युनिटी में ऐसा कोई बॉन्ड या लव बेस्ड रिलेशंस नहीं होते हैं। स्पॉन्टेनियस रिलेशनशिप ये नहीं होता है, ये मैंने आपको mcqs में बताया, हमने mcqs में डिस्कस किया है, क्योंकि ये एक वेल प्लान्ड ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर के तहत रिलेशनशिप बनता है, ठीक है। कोई एक रूल्स के तहत रिलेशनशिप बनता है जिसकी मेंबरशिप आपको किन्हीं एक रूल्स पे मिलती है। तो ऐसा नहीं है अचानक से आप साथ रहने लगे और अचानक से कोई आपका जो रिलेशनशिप है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है वो बन गई। ये ऑर्गेनाइजेशन जो होती है ये प्लान्ड होती है। तो इसका आंसर होगा टू एंड थ्री, और ये भी आप आराम से मेरे वीडियोज एंड नोट से सॉल्व कर पाओगे। ये हुआ आपका ये।
What is the main goal of universal declaration of human rights? अब देखो जहाँ पे हमने यूडीएचआर के बारे में पढ़ा है वहाँ पे इसका जो आंसर है I guess वो गलत लिखा हुआ है। इनने इसका आंसर लिखा हुआ है security and equal, security and equality, हाँ डी। लेकिन आ, मेरे हिसाब से इसका जो आंसर है आ, इन्होंने पीस एंड सिक्योरिटी लिखा है शायद। वेट, 19 का आंसर सी लिखा है ना इन्हें, C is your peace and security. हाँ इन्होंने आंसर लिखा है पीस एंड सिक्योरिटी। लेकिन हम चलते हैं हमारे यूडीएचआर के नोट्स की तरफ, जहाँ पे मैंने आपको चार पिलर्स बताए हैं यूडीएचआर के क्या हैं। ठीक है, हम एक मिनट में देखते हैं पहले। Universal declaration of human rights, इसके it is drafted around four pillars, तो dignity, liberty, equality and brotherhood. अब देखो इन चार पिलर्स से आप कौन से वाले ऑप्शन जो है सबसे ज्यादा रिलेट कर पाओगे कि इक्वालिटी, ब्रदरहुड, ठीक है, तो वो सारी चीजें पीस एंड इक्वालिटी से रिलेटेड होती है, ना कि सिक्योरिटी, ना कि पीस एंड सिक्योरिटी से, क्योंकि सिक्योरिटी यूडीएचआर में तो हमने पढ़ा ही नहीं। हाँ अगर यूएन का लिखा होता कुछ तो यूएन रिलेटेड आपका सिक्योरिटी वाला कॉन्सेप्ट आता, पर यहाँ पे I think most appropriate जो आंसर है वो पीस एंड इक्वालिटी होना चाहिए, क्योंकि जो इक्वालिटी है वो वन ऑफ द पिलर्स ही है यूडीएचआर का। ठीक है, आगे देखते हैं अब ये, ये फंडामेंटल ड्यूटीज वाला क्वेश्चन, ये हम कॉन्स्टिट्यूशन में देख लेंगे पहले, अभी तक मैंने पढ़ा नहीं। फिलैंथ्रोपी ये इनका अलग सिलेबस चल रहा है, उसमें आपको नहीं जाना है, मैं सिर्फ वो वाली चीज़ें दिखाऊंगी जो हमने पढ़ी हैं और जो हमारे रिलेटेड हैं। तो who among the following is considered as a juvenile delinquent? Juvenile के इसमें जो ज़्यादा कोर क्वेश्चंस होंगे उस पर आपको नहीं जाना है, क्योंकि जुवेनाइल इनके सिलेबस में सेपरेटली दिया हुआ था, लेकिन मैंने आपको जुवेनाइल, अ, चाइल्ड राइट के सब हेडिंग में पढ़ा है, वो हमारे टॉपिक में एज सच सेपरेटली नहीं दिया हुआ है। ठीक है, I guess वो नहीं दिया है जुवेनाइल, नहीं तो I would have known. ये आपका सिलेबस है। हम्म, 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 हम्म। ये हमने पढ़ा था ह्यूमन राइट्स, जेंडर लॉज, फिर women right and child rights abuse, इन सब चीज़ों में हमने पढ़ा था। तो हमारा डेलिनक्वेंट जो है वो अलग टॉपिक नहीं देके, लेकिन इनके सिलेबस में वो अलग देके था। ठीक है, तो डेलिनक्वेंट्स हमने क्या देखे, बिलो 18 इयर्स ऑफ एज, तो उसमें आप क्या करोगे, पहले ही आपका 19 ईयर वाला ऑप्शन हट गया, 30 ईयर वाला ऑप्शन हट गया। ठीक है, अब ये आपका कितने चांसेस बन गए 50% सही होने के, तो ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करोगे। Is considered as a juvenile delinquent. ठीक है, अब कौन होगा जुवेनाइल डेलिनक्वेंट, कौन होगा? 14 ईयर ओल्ड मोहित जिसने बंक की क्लास और घर वालों से झूठ बोला, क्या वो होगा जुवेनाइल डेलिनक्वेंट, या 15 year old Soham who is taking drugs with his friends? तो ऑब्वियसली कौन सा होगा, बी, क्योंकि जो जुवेनाइल क्राइम होते हैं बाद में उनको कुछ पनिशमेंट मिलती है, उसका एक सारा प्रोसीजर है, तो उसके अकॉर्डिंग आप किसको पनिश करोगे, कि जो झूठ बोलेगा घर में या ड्रग्स लेगा, तो जो ड्रग्स लेगा। ठीक है, ये भी आप अंडरस्टैंडिंग से आराम से सॉल्व कर सकते हो। Which of the following is an example of mitigation? Mitigation का अगर आपको मीनिंग पता है आप आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। मिटिगेशन होता है चीज को रिड्यूस करना, तो Population Explosion होगी नहीं।
क्योंकि इसमें क्या होता है, पॉपुलेशन बढ़ जाती है। पहले आप ऑप्शन देख लो तो वन कट गया तो ए भी हट गया, बी भी हट गया, ठीक है। अब आपके बचते हैं C D and two three and three four. तो उसमें आप पहले फोर वाला ऑप्शन देखो, क्योंकि अगर फोर सही हुआ तो आपका डी सही हो जाएगा। यूज ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी, तो जहाँ पे भी हम एनर्जी, एनवायरनमेंट ये सारी बातें करते हैं तो फोकस किस पे होता है, जैसे मैंने आपको सोलर एनर्जी में बताया था जब हम क्लाइमेट पढ़ रहे थे कि रिन्यूएबल एनर्जी को हमें ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। इस वजह से हमारी स्कीम्स ऐसी आती हैं जैसे सोलर पैनल्स वाली कि आप सोलर पैनल लगाओ, सन की एनर्जी को यूटिलाइज करो, और हमें रिडक्शन करनी है उन सारे एनर्जी की जो नॉन रिन्यूएबल है और जो हमारे एनवायरनमेंट के लिए बुरी होती हैं, ठीक है। तो यूज ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी आपका एग्जाम्पल ऑफ मिटिगेशन आएगा, क्योंकि इसमें क्लाइमेट का जो हार्म होता है वो कम हो जाता है। तो फोर्थ इसका आंसर होगा, ये यहाँ से आप क्लियर कर सकते हो, या आपने अगर वीडियोस ध्यान से देखे हैं तो ये आप आराम से रिन्यूएबल एनर्जी इसका बोल सकते हो, आंसर होगा। तो डी आपको, अगर आपको थर्ड के बारे में नहीं भी पता है फिर भी आप आराम से आंसर एज डी जो है मार्क कर सकते हो। अब आ गया आपका twenty seventh question. Police arrested Vinay on the basis of suspicion of drug dealing. According to his lawyer, this is against UDHR article. His lawyer is talking about which of the articles of UDHR, ठीक है। तो अब देखो क्वेश्चन आपको किस तरीके का पूछ रहा है, आपको डायरेक्टली आर्टिकल नहीं पूछ रहा है कि आपने सिर्फ आर्टिकल रटा हो, आपके सामने एक सिचुएशन है और ऐसी क्वेश्चंस आप कब सॉल्व कर सकते हो जब ऑब्वियसली तो आपने ध्यान से पढ़ा हो, ध्यान से वीडियोस देखी हो और आपकी अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो। तो इसमें आपको ये सारे आर्टिकल्स पता होने चाहिए क्या कह रहे हैं। इसके लिए हम चलते हैं हमारे नोट्स की तरफ। उसमें अगर आप एंड पे आओगे तो मैंने आपको कहा है कि थर्टी आर्टिकल्स इसमें गिवन है। मैंने आपको पहले भी बात बोली है, अगर कोई चीज़ कम क्वांटिटी में हो, लाइक आर्टिकल्स हैं, अगर बहुत आर्टिकल्स होते हैं, हंड्रेड होते हैं, हंड्रेड फिफ्टी होते, फिर तो अब पता होता वो याद करना फालतू था, लेकिन थर्टी आर्टिकल्स हैं टोटल, तो it is expected of you thirty articles आपको पता होने चाहिए, क्योंकि यूडीएचआर जो है सेपरेटली आपके सिलेबस में एक अच्छा खासा टॉपिक मेंशन्ड है। तो ये मेरे आर्टिकल्स में गिवन है, ठीक है, यहाँ पे देख लो, ये मेरे नोट्स में गिवन है ये आर्टिकल्स। तो यहाँ से आप ये आर्टिकल्स अगर आपने पढ़े होंगे, मैंने इनफैक्ट आपके लिए हाईलाइट भी किया है, ठीक है, जो मेन मेन पोर्शन आपका इन आर्टिकल्स का, ये आपको पता होना चाहिए, वहां से आप एक क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते हो, ठीक। तो इसका आंसर क्या होगा? आर्टिकल नाइन कहता है nobody should be arrested और put in prison और sent away from our country unless there is a good reason to do so. मतलब फालतू में आप किसी को अरेस्ट या प्रिजन या अपनी कंट्री से नहीं भेज सकते हो जब तक कोई रीजन ना हो, ठीक है, ये आर्टिकल नाइन कहता है। तो यहाँ पे अगर आप जाओ और आपने ये चीज़ पढ़ी हो और आपको पता हो कि आर्टिकल नाइनटीन क्या कहता है, थर्टी, थर्टीन क्या कहता है, सिक्स क्या कहता है, तो आप आराम से इसका आंसर आर्टिकल नाइन रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे क्या कह रहा है, इसको अरेस्ट किया है on the base of suspicion, और नाइनटीन क्या कहता है, आपके पास कोई सॉलिड रीजन जब तक ना हो, जब तक कोई सॉलिड रीजन नहीं होगा that means आप किसी को सस्पिशन के बेसिस पे अरेस्ट कर रहे हो ना, कि आपको सिर्फ शक है उसने किया है बट आपके पास कोई एविडेंस नहीं है उसने ये किया है, तो वहां से अंडरस्टैंडिंग से आप एक क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो।
अब यूएन जो है वो भी सेपरेटली इनके टॉपिक में दिया हुआ था, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन नहीं देखना है, इनके सिलेबस में सेपरेटली दिया हुआ है यूएन का। अब ये क्वेश्चन देख लो, ये ड्रग से रिलेटेड है, आपका जो ड्रग अब्यूज वाला है। अब देखो ये क्वेश्चन इन्होंने कितना डिटेलिंग में पूछा है। आपको एक कंडीशन दी हुई है, सिचुएशन दी हुई है जहाँ पे एक स्पोर्ट्स प्लेयर है, उसकी परफॉर्मेंस पे असर लाने के लिए उसने कोई ड्रग्स लिए हैं, ठीक है, टू डाउनग्रेड हिज परफॉर्मेंस, कोई उसको ड्रग्स they रहा है, तो आपको बोलना है किस टाइप का ड्रग है। तो इसमें आपको ड्रग्स की क्लासिफिकेशन थी, वो मैंने जान के ऐड नहीं की थी क्योंकि मुझे लगा आपके लिए ज़्यादा हो जाएगा। बच्चे ऑफन मुझे बोलते हैं, मेल भी आते हैं, ऐसे मैसेजेस भी आते हैं कि मैम इतना याद नहीं हो रहा है। तो एज अ टीचर मेरी कोशिश होती है कि मैं स्टूडेंट्स के लिए ही काम कर रही हूँ ना, मैं आप लोगों के लिए ही काम कर रही हूँ। एंड अगर आप लोगों को लग रहा है कि आपके लिए ओवर हो रहा है तो फिर I can not help it, मुझे कुछ चीज़ें ना चाहते हुए भी रिड्यूस करनी पड़ती हैं। आप बोलते हो लेक्चर की लेंथ ज़्यादा है, अब अगर कंटेंट ज़्यादा होगा तो लेंथ भी ज़्यादा होगी क्योंकि मैं हर दिन वीडियो लाती हूँ, ठीक है। वो भी इशू आ रहा है बच्चों को, बच्चे बोलते हैं आधे कि आप ज़्यादा चीज़ें बोल रहे हो इसमें। अब अगर मैं आपको इसमें क्लासिफिकेशन भी दे देती फिर क्या ही होता, ये चीज़ें मैं आपको रिड्यूस करके देती हूँ जितना मैंने आपको नोट्स में या वीडियोस में बोला हुआ है, फिर भी देखो क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से आ रहे हैं। तो ये वाला जो है मैंने सप्लीमेंट्री नोट्स बनाऊंगी कुछ, ठीक है, उसमें कुछ प्लस एडिशनल इन्फो होगी, ये मैंने पहले ही सोचा हुआ था मैं ये करूंगी, एंड वो मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड कर दूंगी। तो जिसके, जिसके पास टाइम है एंड जो चाहता है रियली रियलिटी में कि नहीं मुझे एग्जाम किसी भी हालत में क्रैक करना है, तो वो उन सप्लीमेंट्री नोट्स को क्या करेगा, वो उन सप्लीमेंट्री नोट्स को कंसल्ट करेगा, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ मिल जाएंगी। कहने का बस मतलब इतना ही था। Which of the following factors is not the base of classification of family by sociologist? तो कौन से फैक्टर्स इसमें नहीं है, ये भी I think आपके इसमें गलत दिया हुआ है। I think इन्होंने इसका आंसर डी लिखा हुआ है, थर्टी थ्री डी। हम्म, तो इन्होंने इसका आंसर गलत लिखा हुआ है मेरे हिसाब से, क्योंकि इकोनॉमी आपको ऑलमोस्ट हर सोशियोलॉजिस्ट ने बोला हुआ है, रेजिडेंस बोला हुआ है, पावर जैसे मैट्रिआर्कल फैमिलीज, पेट्रियार्कल फैमिलीज ये भी बोला हुआ है, ancestors as such I haven't come across के एंसेस्टर डायरेक्टली किसी ने बोला हो, तो I guess इसका आंसर सी होना चाहिए, डी नहीं होना चाहिए। अगर फर्दर मुझे इसमें कुछ अपडेशन लगी तो आई अपडेट you, वो आपको टेंशन नहीं लेनी है, वो मेरा जिम्मा है। ये आपका इकोनॉमिक डेवलपमेंट, उस इन पुराने सिलेबस में कुछ थियोरीज ऑफ इकोनॉमी वगैरह थी, वो आपको नहीं पढ़नी है। अब ये देख लो thirty seventh question, which of the following theories believe caste system in India established by Brahmins. ठीक है, तो ब्राह्मण्स को कास्ट सिस्टम एस्टैब्लिश किया है, ये कौन सी थियोरी हो सकती है? मैंने आपको बोला ब्राह्मण्स, ये निकला था टेंथ मंडला ऑफ ऋग्वेदा में बात लिखी थी, लॉर्ड ब्रह्मा, उन लॉर्ड पुरुष ने खुद को ब्लास्ट किया था, सर से निकले थे ब्राह्मण्स, वो सुपीरियर थे, ठीक है। उसके बाद आपके आगे शोल्डर्स से, फिर थाइज, शोल्डर से आपके क्षत्रियाज, थाइज से वेशवाज एंड फीट से आपके शूद्राज निकले थे। ये इनका बेसिक फ्रेमवर्क था। अब उस जो थियरी बनी थी स्टार्टिंग में अर्ली वैदिक पीरियड में, उसमें कास्ट सिस्टम इतना रिजिड नहीं था, उसमें ये ब्राह्मण सुपीरियर थे वो नहीं कहा था। ये बाद में विद टाइम इसमें थोड़ा करप्शन आ गया और चीजें ऐड होती गई। तो फंक्शनल थियरी तो नहीं होगी क्योंकि फंक्शनल थियरी हमने पढ़ी है वो क्या है। रेशियल थियरी भी नहीं होगी क्योंकि रेशियल थियरी हमें हर्बर्ट रिस्ले ने दी थी और उन्होंने अलग बातें इसमें डिफरेंट डिफरेंट रेसेस हमें कही थी इंडिया में क्या है, ठीक है, वो भी इन्होंने वो भी नहीं बोली थी। पॉलिटिकल थियरी भी नहीं क्योंकि उस टाइम पे पॉलिटिक्स ऐसा कोई वेल डेवलप्ड नहीं था। आपने कहीं मैंने आपको पॉलिटिकल थियरी कास्ट सिस्टम से रिलेटेड एज सच नहीं बोला होगा कि ये इंपॉर्टेंट थियरी है पॉलिटिक्स वगैरह की। तो ट्रेडिशन से ही आया क्योंकि मैंने आपको एग्जाम नोट्स में ये वीडियोस में ये बात बताई थी कि पहले जो कास्ट सिस्टम था वो इतना हेरिडिटरी और रिजिड नहीं था, ये विद टाइम आ गया आहिस्ता आहिस्ता। जब हम लेटर वैदिक की तरफ आ गए तो उन्होंने इसको पहले क्या होता था ऑक्यूपेशन के बेसिस पे था, बाद में इसको सुपीरियॉरिटी इंफीरियॉरिटी किया, तो ये आपके ट्रेडिशन से आया कहीं ना कहीं, ठीक है ना, क्योंकि ये चीज़ बाद में ऐड होती गई। तो जिस इंसान ने मेरे वो कास्ट वाला वीडियो अच्छे से समझा होगा वो इसको आराम से सॉल्व कर पाएगा कि ये ट्रेडिशनल थियरी ही होगी, क्योंकि as such traditional theory word हमने नहीं पढ़ा है, लेकिन हम मैंने आपको कास्ट सिस्टम ब्राह्मण्स का बताया है कि उनकी सुपीरियॉरिटी का जो सारा कॉन्सेप्ट था वो कहाँ से आया था, वो बेसिकली ट्रेडिशन से ही आया था, क्योंकि वो रिलीजन में स्टार्टिंग से स्टार्ट नहीं हुआ था, वो आपको लेटर वैदिक एज में देखने को मिला था। तो ये वाला क्वेश्चन है थर्टी सेवन। अब आप देखो इतने डायरेक्ट क्वेश्चंस भी नहीं आते। आप ये वाला क्वेश्चन भी देखो, ये दोनों क्वेश्चंस आप तभी सॉल्व कर पाओगे जब आपने मेरे वीडियोस आराम से देखे होंगे एंड वो चीजें समझी होंगी एंड सिर्फ फैक्ट्स रटने में आप नहीं लगे होंगे। अब हमने कितने सारे क्वेश्चंस देखे, अब देखो फैक्चुअल कितने ही आए होंगे और कंसेप्चुअल कितने आए होंगे। तो आपके लिए फैक्ट्स याद करना जरूरी है एंड आपके लिए कॉन्सेप्ट समझना भी जरूरी है। दोनों चीजें आपको जो है वो परफेक्ट होनी चाहिए तो ही आप एग्जाम क्वालिफाई कर पाओगे। Which among the following classified society as simple, homogeneous and complex heterogeneous? अब देखो ये हमने डायरेक्टली नहीं पढ़ा सिंपल, होमोजीनियस, कॉम्प्लेक्स, हेटेरोजीनियस। इसमें आप पहले कार्ल मार्क्स को निकाल दो क्योंकि उन्होंने प्रोडक्शन रिलेटेड बातें, इकोनॉमी रिलेटेड बातें करी थी। ऑगस्ट कॉम्टे की मैंने आपको बोला उन्होंने क्या कहा था, थियोलॉजिकल, मेटाफिजिकल, पॉजिटिविस्टिक, वो भी। दुर्खेम ने आपको मैकेनिकल सॉलिडारिटी, ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी के बेसिस पे कहा था, तो उन्होंने डिवीजन ऑफ लेबर की बात ज्यादा की थी। मैंने आपको कहा था हर्बर्ट स्पेंसर, इनको डार्विन भी बोला जाता था एंड थ्योरी को डार्विनिज्म भी बोला जाता था, जिसमें मैंने वीडियोस में आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का कॉन्सेप्ट, कि जब हम सिंपल से कॉम्प्लेक्स सोसाइटीज की तरफ आते हैं, जो उन कॉम्प्लेक्सिटीज में खुद को अडेप्ट कर पाता है, चेंज कर पाता है, वही आगे जाके सोसाइटी बनाता है। जो पुराने लोग होते हैं जो नहीं कर पाते खुद को अडेप्ट कॉम्प्लेक्स सोसाइटी के साथ साथ, वो क्या करते हैं, दे पेरिश अवे। तो ये चीज़ मैंने आपको वीडियोज में एक्सप्लेन करी है, वहां से आप आराम से ये इसका आंसर जो है हर्बर्ट स्पेंसर लिख सकते हो, क्योंकि मैंने आपको सिंपल से जब हम कॉम्प्लेक्स की तरफ आते हैं तो क्या होता है वो चीज़ आराम से बताई है। और ये बाकी नाम जो है इनकी सोसाइटीज भी हमने एक्सप्लेन करी है, जिसमें ये वाला जो है कॉन्सेप्ट वो नहीं है। फिर आते हैं आगे, peasant society, philanthropy, social worker, ये सोशल वर्कर अलग सिलेबस था। मैकडोनल्डाइजेशन भी इनके सिलेबस में अलग था। फंडामेंटल राइट्स हम कर लेंगे जब मैं पॉलिटी डिस्कस करूंगी।
Anita is studying society on the basis of its system of production. She would be following, she would be a follower of which sociologist. ठीक है, तो देखो किस तरीके से क्वेश्चन पूछा है, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा है। तो मैंने आपको पहले ये बात बताई, जहां पे भी आप प्रोडक्शन देखोगे वहां पे आप कार्ल मार्क्स लिखोगे, क्योंकि उन्होंने ही सिर्फ मोड्स ऑफ प्रोडक्शन, ये सारे forces of production, economy, economic determinism, ये चीज़ मैंने आपको बार बार बताई है वीडियोस में, इसीलिए कहती हूँ कि मेरे वीडियोज आप ज़रूरी देखो, वहां से आपको काफ़ी अच्छे से जो है एक कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग इन क्वेश्चंस की मिल जाएगी। फिर हुआ आपका ये हिस्ट्री का पार्ट, तेलंगाना मूवमेंट नहीं है, फिर सोशल वर्क भी नहीं है हमारा। फिर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following are considered as gainfully employed. ठीक है, कौन होंगे गेनफुली एम्प्लॉयड? यहाँ पे एम्प्लॉयड वर्ड है, दैट मीन्स आपको एम्प्लॉय किया जा रहा है, कोई आपका बॉस होगा। ठीक है, गेनफुल एम्प्लॉयड मीन्स आपको उस जो आपकी एम्प्लॉयमेंट है आपको बॉस ने दी है, वहां से आप कुछ गेन कर रहे हो, तो क्या गेन कर सकते हो? सैलरी, वेजेस वगैरह। ठीक है, तो कॉमन सेंस पे आप गेनफुली एम्प्लॉयड जो है आपको समझ में आ जाए क्या है। एक तो एम्प्लॉयड हो एंड आप वहां से कुछ गेन करो, सिंपल, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब इसमें हमें पहले देखते हैं कौन सा ऑप्शन हम रिमूव कर सकते हैं। 24 year old housewife Deepti who is a BTech graduate, तो ये गेनफुली एम्प्लॉयड नहीं है क्योंकि इसको कुछ मिल तो नहीं रहा है अपने एम्प्लॉयर से। तो सेकेंड ऑप्शन हम इसमें पहले ही करे, खत्म कर देते हैं, तो उससे आपके जो है वो क्वेश्चन सॉल्व होएगा, थर्ड भी खत्म, बी भी खत्म, 50% चांसेस है सॉल्व करने के। अब देख लो, 36 year old farmer Shyam who is a labour, farming labour, ठीक है, इस ये अगर लेबर है दैट मीन्स किसी की जमीन पे काम कर रहा है एंड उसको कुछ वेजेस भी उसकी जगह मिल रहे हैं, वन हो सकता है इसका option. And 20 year old Varun who is D pharma and working in a pharmacy store, तो ये भी एम्प्लॉयमेंट इसको दी है अपने एम्प्लॉयर ने एंड इसको भी कुछ वहां से गेन हो रहा है। 20 year old Mohit who is general store owner, तो ये ओनर है खुद, ठीक है, ये कहीं पे एम्प्लॉयड नहीं है, तो वो इस कंडीशन में फिट नहीं बैठता है, तो इसका आंसर होगा 1 एंड 4। ये देख लो अब मिसेस एलेनर रूजवेल्ट जो है, आप इन दो चीज़ों में कंफ्यूज नहीं हो जाना, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि कमिटी चेयरपर्सन थे, इन्होंने ड्राफ्ट करने में हेल्प करी थी, तो बेसिकली ये चेयरपर्सन है international bill of human rights preparation committee के। और जो रेने केजन है, इनको नोबेल पीस प्राइज मिला था ड्राफ्ट करने के लिए, ठीक है। और आपके जॉन हम्फ्री जो है ये ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरपर्सन थे, एंड केरल वेसिक जो है इन्होंने क्लासीफाई किया था राइट्स को 3 जनरेशन में, जो हमने नोट्स में लिखी हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ से इसका आंसर क्या बनता है, इसका आंसर बनता है आपका सेकंड का डी, बस आपको पता होना चाहिए, तो इसका आंसर बनता है ए, ठीक है। तो देखो क्या क्या चीजें कितने डीपली भी वो आपको पूछ सकते हैं और कितना आपको प्रिपेयर्ड रहना है।
तो ये हो गया। <clears throat> Damini is living with her parents, brother and sister. This is the example of which type forms of family. तो ये चीज़ भी हमने नोट्स में मैंने आपको दिखी, आ, लिखी हुई दिखाई है नोट्स में। मैंने इसमें कोई I guess आपको पीडीएफ एक अटैच किया था नोट्स में किसी का फोटो, उसमें मैंने आपको कोई टाइप्स दिए हुए हैं। अब देखो आपको नोट्स भी कितने ध्यान से देखने हैं, वो मैं आपको यहाँ दिखाई देती हूँ। यहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ फैमिली ऑफ ओरिएंटेशन क्या होता है, फैमिली ऑफ प्रोक्रिएशन क्या होता है। ओरिएंटेशन होता है जिस फैमिली में आप पैदा होते हो, प्रोक्रिएशन में होता है जहाँ पे आप पेरेंट बनते हो। मैंने आपको वीडियो में कहा था जहाँ पे आपकी शादी होती है और रहते हो, वो आपकी फैमिली ऑफ प्रोक्रिएशन है, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, अगर दामिनी अपने पेरेंट्स के साथ, आपकी एग्जाम्पल ले लेते हैं, जहाँ आप रहते हो वहाँ पे आपके पेरेंट्स रहते हैं, ठीक है, आपका भाई रहता है एंड आपकी बहन रहती है, तो कौन सी फैमिली हुई जहाँ पे आप पैदा हुए हो, तो वो आपकी फैमिली ऑफ प्रोक्रिएशन हुई, ठीक है। तो प्रोक्रिएशन इसका आंसर होगा। हमने पढ़ा है डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, मैंने आपको कहा उसमें क्या होता है, जहाँ पे ज़रूरत नहीं होती है वहाँ पे सारे काम कर रहे हैं। अगर किसी फार्म पे दस बंदों की ज़रूरत है और वहाँ पे पंद्रह बंदे काम कर रहे हैं, तो जो पांच बंदे हैं उनको डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट मिली है, क्योंकि जो ओवरऑल प्रोडक्टिविटी है वो सेम रहेगी, चाहे दस लोग काम करें या पंद्रह लोग काम करें। तो उस कॉन्सेप्ट से देखो इसका आंसर क्या होना चाहिए। More person are engaged in an activity actually required, ठीक है, ये हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया था नोट्स में, वीडियोज में। People who are working show the government that they are not earning money, नहीं ऐसा कुछ हमने नहीं पढ़ा था। Disguised unemployment is found only in agricultural field, नहीं ज़रूरी नहीं है। Disguised workers are helpful for increase in productivity, नहीं, क्योंकि इससे तो डिक्रीज प्रोडक्टिविटी आपकी उतनी ही रह रही है, लेकिन लोग ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो ये फालतू की एक्टिविटी हो जाती है। हमें बोलना है which of the following is a characteristic, तो इसका आंसर क्या होगा, ए। तो ये हुआ आपका नॉन अलाइनमेंट। अगर कोई रह जाएगा क्वेश्चन जो हमने पढ़ा होगा लेकिन मैं वीडियो में डिस्कस नहीं कर रही हूँ because human being को गलती हो सकती है, तो आप क्या करोगे मुझे कमेंट्स में बता सकते हो वो कौन सा क्वेश्चन है, फिर हम वो डिस्कस करेंगे। संस्कृटाइजेशन, ये मैंने आपको कहा था ये किसका कॉन्सेप्ट है, एम एन श्रीनिवास का, इनकी बुक का नाम मैंने आपको कहा था, एम एन श्रीनिवास इनसे रिलेटेड है। तो संस्कृटाइजेशन में क्या होता है, एक कास्ट दूसरी कास्ट को, जो लो कास्ट होती है वो दूसरी कास्ट को फॉलो करती है हाई कास्ट को, ताकि उसकी मोबिलिटी हो जाए, वो मूव कर सके, उसको अपवर्ड मोबिलिटी हो जाए उसकी। तो किसको आप फॉलो करोगे, जो अपने से बेटर होगा उसी को फॉलो करोगे, तो इसका आंसर क्या होगा, अपवर्ड मोबिलिटी, ठीक है। डाउनवर्ड मोबिलिटी क्या होता है, अगर नीचे चले जाओगे आप, ब्राह्मण से बन जाओगे वेश्वा, तो आपकी डाउनवर्ड मोबिलिटी हो रही है। हॉरिजॉन्टल हो रहा है, आपका स्टेटस चेंज नहीं हो रहा है, बस पोजीशन चेंज हो रही है। आप किसी एक हॉस्पिटल में नर्स हो, आप फॉर एग्जाम्पल बेमिना कॉलेज में नर्स हो, अब आप जा रहे हो सोरा में एज ए नर्स जा रहे हो, तो वो आपकी हॉरिजॉन्टल मोबिलिटी हो गई, ठीक है। अपवर्ड में हम वर्टिकल मोबिलिटी भी बोलते हैं, अपवर्ड को आप वर्टिकल मोबिलिटी भी बोल सकते हो, फाइन। तो ये सारी चीज़ें जो हमने वीडियोस में डिस्कस करी हैं। अब जहाँ पे मेरे को नोट्स में चीज़ें याद आती हैं, कहाँ कहाँ पे मेंशन है चीज़ें, वो मैंने आपको दिखाई हैं। अब वीडियोस के लिए आपको वीडियोस देखने पड़ेंगे, वीडियोस के एक्सप्लेनेशन में। तो ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पर डिस्कस करी हुई हैं।
तो ये हुआ आपका। हाँ, Sohana is a working woman but before leaving to office she finishes her daily household chores, ठीक है। Her husband is not ready to help her in these household chores. तो घर घर की कहानी सुहाना के थ्रू एक्सप्लेन करी है कि वो ऑफिस का काम भी करती है एंड उसको घर का काम भी खुद करना पड़ता है क्योंकि वो वाइफ की ड्यूटी समझी जाती है, हस्बैंड उसको हेल्प नहीं करता। तो इसमें कौन सा रोल होगा, और हमने ये चीज़ आपको मैंने सेम एग्जाम्पल वीडियोस में बताई है कि ऐसा होता है हमारी सोसाइटीज़ में। पहले हम ऑप्शंस की तरफ आते हैं। पहले आप क्या, अ, इसको कैंसिल करोगे? इकोनॉमिक इनसिक्योरिटी नहीं, क्योंकि कहीं ऐसी बात ही नहीं हो रही है यहाँ पे कमाने की, पेमेंट की, ऐसा कुछ नहीं है। एमनियोसेंटेसिस ये भी मैंने आपको बोला हुआ है, जब हमने मेडिकल, अ, प्रेगनेंसी टर्मिनेशन पढ़ा था, उसका अमेंडमेंट्स पढ़े थे, तो मैंने कहा था एमनियोसेंटेसिस भी ऐड किया गया था। एमनियोसेंटेसिस में क्या होता है, बच्चा जो होता है एमनियोटिक फ्लूइड में होता है माँ के, अ, इसके अंदर, यूट्रस के अंदर, तो उस फ्लूइड से कुछ निकालते हैं, बाद में वो डिटरमिन करता है बेबी का जेंडर डिटरमिन करने के लिए, तो वो प्रैक्टिस बैंड है, उसको एमनियोसेंटेसिस बोलते हैं। ये चीज़ मैंने आपको वीडियोस में, अ, एक्सप्लेन करी हुई है जहाँ पे हमने ये सारी चीज़ें पढ़ी थी। तो एमनियोसेंटेसिस भी खत्म। डिस्क्रिमिनेशन इन वर्क इसको बोलेंगे नहीं, क्योंकि काम डिस्क्रिमिनेशन वर्क तो है ही नहीं ना, वर्क प्लेस की बात ही नहीं हो रही है। यहाँ पे बात हो रही है जेंडर डिस्क्रिमिनेशन की। मैंने आपको बोला जहाँ पे हमने सेक्स और जेंडर की डिफरेंस पढ़ी, मैंने कहा जेंडर क्या होता है, फिर एक सोशल कॉन्स्ट्रक्ट है। ये, ये एन ओकली ने कहा था। अब ये भी लिख लो, अब इतना अगर पूछ रहे हो, हो सकता है ये भी कभी पूछ लें। यहाँ पे मैंने आपको वीडियोस में एक्सप्लेन किया है बार बार कि जेंडर डिफरेंसेस जो है वो क्या होता है एंड सेक्सुअल डिफरेंसेस क्या होता है। जो नेचर ने आपको सेक्सुअल डिफरेंस बनाया है मेल और फीमेल, और जेंडर आपको सोसाइटी देती है कि आप लड़की हो तो आपको ऐसे बिहेव करना है, लड़का हो आप ऐसे बिहेव कर सकते हो, आपको ऐसे बिहेव करना है। तो ये जो एक सिनेरियो आपको दिया है इसमें बेसिकली इनके हस्बैंड का यही बोलना है ना कि आप अ-, अगर ये ग-, कर रहे हो ऑफिस का काम, लेकिन हाउस होल्ड चोर्स भी आपको करने हैं because it is he believes that it is only his wife's duty. तो ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आएगा? ये जेंडर रोल स्टीरियोटाइप से आएगा। आप स्टीरियोटिपिकल बना रहे हो एक फीमेल के रोल को, और वो कॉन्सेप्ट रिलेटेड है आपके जेंडर से, जिसको हमने जेंडर डिस्क्रिमिनेशन में और स्ट्रेटिफिकेशन में भी चैप्टर में मैंने आपको जेंडर काफी इन डिटेल जो है एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये भी क्वेश्चन जो है आप आराम से मेरे वीडियो से सॉल्व कर सकते हो। सिक्सटी फिफ्थ क्वेश्चन पे आते हैं। According to Erikson the main task of adolescent is to, तो इसके लिए हम एरिक्सन की थियरी पे चलते हैं। इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है, क्वेश्चन में एडोलसेंट्स की बात हो रही है। तो अगर आपने ये थियरी अच्छे से पढ़ी होंगी, रिवाइज करी होंगी, इसलिए मैं कहती हूँ रिविजन इज वेरी इंपॉर्टेंट। जब तक आप ये चीज़ें रिवाइज नहीं करोगे आपको एग्जाम में क्लिक नहीं करेंगी। आपने एडोलसेंट्स पढ़ा होगा, ठीक है, ये एडोलसेंट से रिलेटेड है, तो आपको पता होगा एडोलसेंट्स किसमें आता है, आइडेंटिटी वर्सेस रोल कंफ्यूजन में। तो बेसिकली आपकी आइडेंटिटी क्या है, how a person sees themselves in relation to the world, ठीक है। अब इसको हम अपने ऑप्शंस में ढूँढने की कोशिश करते हैं।
अडोलसेंट का मेन टास्क क्या है? इंडस्ट्री वाला ऑप्शन वो भी इसके लिए नहीं है। इंटीग्रिटी वो लेटर स्टेज का पार्ट है। इंटीमेसी भी इसमें नहीं आएगा। इसमें आएगा to find a consistent sense of self. ये क्या होता है? आपका सेंस ऑफ सेल्फ क्या है? आपकी आइडेंटिटी। जब इंसान बोलता है मेरी आइडेंटिटी लूज हो रही है, मतलब मैं खुद कुछ नहीं हूँ लाइफ में, मेरा सेल्फ कुछ नहीं है, तो वहां से आप आराम से उस अंडरस्टैंडिंग से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। और आपको ये भी पता होगा <clears throat> जैसे, आम, ये देख लो आपका इंडस्ट्री वर्सेस, अ, इंफीरियरिटी आगे का क्वेश्चन है। हमने और क्या देखा था? इंटीग्रिटी वर्ड देखा था, इसमें मैं वही ढूंढ रही हूँ। Identity versus role confusion, intimacy versus ego, integrity versus despair. तो जो इंटीग्रिटी की बात है वो सीनियर्स के लिए थी, तो वो भी यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाता है वो ऑप्शन, वो आप यहाँ से आराम से कैंसिल कर सकते हो। और हमने find a feeling of industry देखा था, ठीक है, तो इंडस्ट्री वाला अब ये पार्ट देख लो, इंडस्ट्री वाला कहाँ पे आता है, इसमें हमने इंडस्ट्री की भी बात देखी थी, इंडस्ट्री वर्सेस इंफीरियरिटी, तो ये किसमें आएगा? आपके चाइल्डहुड स्टेज में आएगा। तो आपको ये नोट्स भी साथ साथ दिखाने का क्या मतलब है मेरा, ये दिखाने का कि आपको कैसे करके चीजों को याद रखना है। आपको बस ऊपर ऊपर से याद नहीं रखना है, आपको ऐसे याद रखना है कि अगर आपको एग्जाम में कोई सिनेरियो आता है, कोई सीन आता है, आपको डायरेक्टली ऑप्शन नहीं दिया होगा कि उसकी फॉलोइंग स्टेजेस हैं, आपको कोई सीन दिया होगा कि ये सीन किस स्टेज से रिलेटेड है, तो you should be able to recall all his stages. और वो वाली स्टेज जो है, उनकी जो नाम था उनके स्टेज का, वो लाइफ के किस स्टेज पे अप्लाई होती है, वो चाइल्डहुड पे होती है, सीनियरिटी पे होती है या एडोलसेंट पे होती है। तो ये सारी चीजों के साथ आपको प्रिपेयर्ड रहना है, तो ही एग्जाम क्वालिफाई कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ से आपको इंटीमेसी वाला भी खत्म हो गया, इंडस्ट्री वाला भी खत्म हो गया, ईगो, ईगो इंटीग्रिटी भी खत्म हो गया। अडोलसेंस आपको पता है वो आइडेंटिटी वाला पार्ट है, और आइडेंटिटी सीधे किससे रिलेट होता है आपके कंसिस्टेंट सेंस ऑफ सेल्फ से। यही हुआ ना फाइंड करना आइडेंटिटी, ठीक है। तो फंडामेंटल राइट ये हमें आगे पढ़ना है। अच्छा, distinctiveness, smallness and self sufficiency are not the characteristics of which of the following communities. तो जब आप डिस्टिंक्टिवनेस, स्मॉलनेस, सेल्फ सफिशिएंसी देखोगे तो ये ऑब्वियसली किन्हीं छोटी चीज़ों से रिलेटेड होगा, कोई स्मॉल कम्युनिटी होगी, ठीक है, स्मॉल सोसाइटीज, ओल्ड सोसाइटीज, ये तीनों जो ऑप्शन है ये उन्हीं चीज़ों से रिलेटेड होंगे, क्योंकि मॉडर्न सोसाइटीज में आपको क्या मिलेगा, लार्ज बिग सोसाइटीज मिलेंगी। तो रेडफील्ड्स ने आपको लिटिल कम्युनिटी का कॉन्सेप्ट दिया था, वो लिटिल आप इन कीवर्ड से ही समझ लोगे कि ये आंसर जो है इसका नहीं होगा, क्योंकि हमें देखना है ये किस चीज़ के कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है। टोनी जेमिनशाफ्ट, मैंने आपको फर्डिनेंड टोनीज के दो पढ़ाए थे, एक आपका जेमिनशाफ्ट था, एक आपका जेसल शाफ्ट था। मैंने कीवर्ड भी कहा था याद रखने के लिए, जेमिनशाफ्ट में एम आता है, ये हो गया एम, तो याद रखो ये कम्युनिटी से रिलेटेड है, ठीक है। एंड जेसल शाफ्ट में एस आता है, तो याद रखो ये सोसाइटी या आपके एसोसिएशन से रिलेटेड है।
जब हम कम्युनिटी की बात करेंगे, खासकर जेमिनशाफ्ट कम्युनिटी की, तो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आएंगे, स्मॉलनेस है, सेल्फ सफिशिएंसी है। लेकिन जब जेसेलशाफ्ट की बात करेंगे तो थोड़ा इंडिविजुअलिटी आती है उसमें, वो थोड़ा बाद में मॉडर्न कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर की तरफ जाता है, पुराने कम्युनिटी का वी फीलिंग वगैरह वो चीज़ें उसमें चेंज हो जाती हैं। ये जहाँ पे हमने फर्डिनेंड टोनीज डिस्कस किया है वहाँ पे चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, तो वहां से आप इसका आंसर क्या लिख सकते हो सीधे, टोनीज जेसेलशाफ्ट कम्युनिटी। और मैकेनिकल सॉलिडारिटी ये भी पता है प्रिमिटिव सोसाइटी ओल्ड सोसाइटीज का है, और मॉडर्न सोसाइटीज का क्या था, ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी। तो ये वाला भी इसमें नहीं होगा, हमें देखना है कि कौन सा इसमें कैरेक्टरिस्टिक नहीं है, ठीक है, तो वो होगा आपका जेसेलशाफ्ट वाला। ये हो गया। हाँ, A beggar is singing a folk song and asking for money in a train compartment. He is an example of. तो ट्रैफिकिंग बेगरिंग वाला, बेगरी वाला चैप्टर मैं आपको दिखाती हूँ, क्योंकि ये भी डायरेक्टली जो है एग्जाम्पल नोट्स में मेंशन्ड ही है। अब देखो कैसे कैसे आपको चीजें याद रखनी है। जहां पे मैंने आपको टाइप्स ऑफ बेगर्स पढ़ाए थे वहां पे मैंने कहा था ये वाले आप आराम से याद रख पाओगे, एंड कैजुअल बेगर्स मैंने आपको कहा था। उसके बाद प्रोफेशनल एंड हेरिडिटरी बेगर्स कहा था, उसमें मैंने कुछ कम्युनिटीज के नाम भी आपको बताए थे और कहा था कि ये वो कम्युनिटी है जो बेगिंग को बुरा नहीं समझते, ठीक है, क्योंकि ये उनकी हेरिडिटी में है या उनका प्रोफेशन ही ये है। तो उसमें मैंने आपको कहा था वो कैसे उनका तरीका है पैसे मांगने का, वो कैसे पैसे मांगते हैं आपको एंटरटेन करके through singing, dancing, performing acrobatic feats. अब देखो कितना आपको ध्यान देना है मेरे जो मैं आपको वीडियोस में बोलती हूँ एंड जो नोट्स बाद में आपको मिलते हैं, अपने नोट्स बनाते हो, किन किन चीजों को आपको पकड़ना है। अब ये क्वेश्चन बना है एक एग्जाम्पल से, आपको प्रोफेशनल में याद आना चाहिए उसकी एग्जाम्पल सी सिंगिंग, डांसिंग, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है आपको, सिंगिंग डांसिंग लिखा हुआ है, ठीक है। और क्या लिखा हुआ है, ये कौन फॉलो करते हैं, कुछ कास्ट जो मैंने आपको बोला था वो नट्स, साइज वगैरह, वो आगे होगा कहीं स्लाइड में, एंड और ट्राइबल ग्रुप्स, ट्राइबल। तो ये मैंने आपको एग्जांपल दी थी, सर्टन कास्ट और सर्टन ट्राइबल ग्रुप्स जो है वो फॉलो करते हैं इस टाइप ऑफ बेगिंग को, जिसमें आप एंटरटेन करते हो लोगों को थ्रू सिंगिंग, डांसिंग या एक्रोबैटिक फीट्स, जैसे आप वो रस्सी वगैरह पे चढ़ते हो व्हील में, ठीक है। तो ये आपके प्रोफेशनल या हेरिडिटरी बेगर्स होते हैं। तो इस स्लाइड से आप आराम से ये क्वेश्चन सॉल्व कर पाने चाहिए कि अगर बेगर गा रहा है folk song and asking for money in a train compartment, तो सिंगिंग आ गया, तो इसमें कौन सा वाला आ गया आपका, ट्राइबल बेगर्स, ठीक है। मैकडोनल्डाइजेशन नहीं है हमारा पार्ट सिलेबस का, हम्म, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। अच्छा, which of the following statement about socialization is false. Socialization मैंने एक्सप्लेन किया है बार बार क्या होता है, आप चीजें इम्बाइब करते हो, सोसाइटी के norms, values, dos and don'ts आपको सिखाई जाती है।
प्रोसेस ऑफ एक्वायरिंग नॉलेज ये है, कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। socialization मैंने आपको बोला था, पैदा होते जब तक मरते हैं तब तक हमारी लर्निंग, socialization, डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं। It is common in every group and it defines the norms of society. तो norms and values of society आपके अंदर इम्बाइब करते हैं, तो ये भी पार्ट है। क्या कॉमन होगी हर ग्रुप में? नहीं। जब मैंने आपको socialization बताया तो मैं ऐसी एग्जाम्पल्स देती हूँ, जैसे कश्मीरी सोसाइटी हमारा एक तरीका है, फिर अगर आप पंजाबी सोसाइटी में जाओ उनका अलग तरीका होगा बच्चों को सोशलाइज करने का। तो ये कॉमन नहीं हो सकता है हर सोसाइटी में, क्योंकि हर सोसाइटी के नॉर्म्स वैल्यूज जो है वो डिफर करते हैं। तो ये भी आप आराम से सॉल्व कर सकते हो अगर आपने मेरे वीडियोज जो है देखे होंगे। कहाँ गया socialization? देन आपका आता है हम्म, अच्छा ये Radha is six months pregnant, her mother in law wants to know the sex of the foetus. ठीक है, तो मैं डिटेल में क्वेश्चन नहीं पढ़ूँगी, यही है कि उसको देखना है कि बच्चा जो है वो लड़का है लड़की है। डॉक्टर कहता है कि सेक्स डिटर्मिनेशन एक क्राइम है, तो ये किसमें आएगा? आ, पहले देखते हैं, आईपीसी में तो है नहीं, इंडियन पिनल कोड में हमने ये चीज़ डायरेक्टली नहीं पढ़ी है क्योंकि इसका हमें अलग एक्ट बना हुआ है। एमनियोसेंटेसिस एक्ट, ये एमनियोसेंटेसिस मैंने आपको बोला है क्या है, ये बेबी का जेंडर डिटरमिन करते हैं, लेकिन इससे पहले हमें एक एक्ट मिला था जिसको बोलते थे pre natal diagnostic technique act, ठीक है, पीएनडीटी एक्ट, जिसमें ये चीज़ जो है वो प्रोहिबिट की गई थी कि आप डिटरमिन नहीं कर सकते हो। और medical termination of pregnancy act, ये फिर टर्मिनेट करने के रिगार्डिंग है प्रेगनेंसी को, ठीक है, और ये है डिटर्मिनेशन, डिटर्मिन करने के लिए जेंडर। ये सारी चीज़ें आपको नोट्स में मिल जाएँगी, मुझे याद नहीं आ रहा ये हमने वुमेन राइट में आई थिंक पढ़ा था, तो ये आप मेरे नोट्स देख लो, टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएँगे, वहाँ से आप आराम से चीज़ सॉल्व कर पाओगे। मैंने आपको इन डिटेल वहाँ पे लिखा हुआ है। फिर आ गया आपका ये आर्टिकल, कहाँ है आपका मैटरनिटी वाला। Under which article of the Constitution of India is the state directed to provide maternity relief to the female workers? तो ये भी मैंने आपको आर्टिकल 42 बोला हुआ, ये भी हमने वुमेन राइट में पढ़ा हुआ था, वुमेन्स राइट, हाँ ये article 42, the state shall secure human conditions for work and for maternity relief according to the article 42 of the constitution. तो ये हमने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी। अब मैं इसमें तो हम यहाँ पहुँच ही गए हैं स्लाइड पे, तो मैं आपको ये चीज़ें भी बता ही देती हूँ। अगर इसी में वो अबॉर्शन के रिलेटेड वो सारी चीज़ें थी ना, ये मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट में क्या आता है, ये सारी चीज़ें, and medical termination of pregnancy act में क्या आता है, एंड पीएनडीटी वाला शायद वो किसी और चैप्टर का पार्ट है, तो वो आप देख लेना, वो हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है वो किस चैप्टर में आता है। अब जिस चैप्टर का मुझे याद था तो वो मैंने आपको यहाँ पे दिखाया कहाँ कहाँ हमने पढ़ा है, जो मुझे याद नहीं है वो आपको याद होना चाहिए क्योंकि वो आपका काम है याद रखना। तो ये हो गया कॉन्स्टिट्यूशन। फिर हम चलते हैं आगे, सोशल वर्क हमारा नहीं है। एंड देन 92, अच्छा morphine is which of the following types of drugs, तो इसका आंसर होगा ओपिएट्स। ये भी आपको मेरे नोट्स में मिल जाएगा, ये हमने नोट्स में पढ़ा हुआ है। सोशल इविल में आई गेस हमने ये पढ़ा था, हाँ, ये आपका सोशल इविल वाला चैप्टर है ना, ये देख लो। तो opium poppy contains alkaloid such as morphine, codeine, thebaine वगैरह। तो वहां से आप क्या कर सकते हो, आराम से ये आंसर जो है आपका सॉल्व कर पाते हो। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिखी हुई है। अब ये आपको दिखा रही हूँ इस मकसद से कि ये आप जो है ये एग्जाम्पल्स जो मैं देती हूँ नोट्स में, जैसे चाहे वो, अ, फैमिली के चैप्टर में एग्जाम्पल्स थी या ह्यूमन राइट्स वाले चैप्टर में एग्जाम्पल थी, वहां से आप सॉल्व कर पाओ। तो उस पर मैंने लिखा हुआ है मॉर्फिन किसका एक टाइप है, वो आपका ओपिएट के अंडर आता है, ठीक है, ओपियम पॉपी के अंडर। तो which of the following act does not handle relevant matters in human trafficking? तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग हमने पढ़ी हुई है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के कुछ एक्ट्स हैं वहाँ पे, एक मिनट मैं आपको ये दिखाती हूँ। ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ये आपका ट्रैफिकिंग वाला चैप्टर है। तो हमने यहाँ पे कुछ एक्ट्स पढ़े थे। अब देखो क्वेश्चन कैसे फॉर्म होता है, कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए ध्यान से मेरे वीडियोस देखना और ये नोट्स पढ़ना। तो मैंने सारे एक्ट्स मेंशन किए थे। The other specific legislation enacted relating to trafficking in women and children. तो किसी को इसी बात पे प्रॉब्लम हुई थी ना कि इतने सारे एक्ट्स हम क्यों याद करें, जुडिशरी का एग्जाम थोड़ी है, वो जुडिशल में ही होने चाहिए। अब देख लो, prohibition of child marriage act, bonded labour act, child labour act, transplantation of human organs, immigration carriers liability act, justice juvenile act and IT act, और कुछ सेक्शन भी मेंशन किए थे। अब देखो क्वेश्चन कैसे इन्होंने बनाया है, इन्होंने आपको सीधे एक्ट्स के नाम लिखे हैं और कहा है किसको कौन सा कौन सा एक्ट है जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग से रिलेटेड है। बॉन्डेड लेबर भी एग्जाम्पल में मैंने लिखा है, चाइल्ड लेबर भी लिखा है, इमिग्रेशन भी लिखा है। तो women from domestic violence act कहीं नहीं लिखा हुआ है, तो इसका आंसर क्या होगा, आंसर इसका डी होगा, ठीक है। तो ये हो गए आपके 95 क्वेश्चंस। फिर हम चलते हैं नई टोटल 150 क्वेश्चंस है ना, उस वाले में थोड़े कम ही दिए हुए थे। वेट, ये 96 क्वेश्चंस के आगे हैं, ये हम देखते हैं। मैं अगेन मैं बोल रही हूँ कि मैं अभी देख रही हूँ ये कौन कौन सा क्वेश्चन है, मैंने इससे पहले ही ज़्यादा नहीं देखा हुआ था, बस एक बार ओवरलुक ऊपर ऊपर से किया था। कोई क्वेश्चन अगर रह जाता है, चाहे मैंने पढ़ाया हो नहीं पढ़ाया हो, नॉट एन इशू, आप मुझे बता दो वो कौन सा क्वेश्चन है, हम वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो लैंड रिफॉर्म्स भी आपका पार्ट नहीं है, वो उनका अलग सिलेबस था। सोशल इंडिकेटर, हाँ ये था। Which of the following statements is true about the occupation? Which of the following statements is true about the occupation as a social indicator? ठीक है, ये इंडिकेट करता है skills present in a society, ठीक है। It is an important indicator of social development, वो भी ठीक है। क्या ये पॉपुलेशन ग्रोथ इंडिकेट करता है या it is the most important indicator of the youth growth? तो हमें क्या करना है, हमें बतानी है कौन सा इसमें स्टेटमेंट ट्रू है regarding occupation as a social indicator in the society.
देख लो इसके ऑप्शन ध्यान से। आपको ऑक्यूपेशन स्किल्स बताएगा सोसाइटी में, तो इस सोशल इंडिकेटर का सबसे आपको बताना है ट्रू कैरेक्टरिस्टिक क्या है आपके occupation as a social indicator का। तो हाँ, ये आपको स्किल्स बताएगा। क्या ये most important indicator of social development है? अब देखो जहाँ पे ऐसे स्टेटमेंट्स लिखी होंगी ना, it is a most important या it is not an important या ऐसा कुछ चीज, या it is the only important thing, तो जो मोस्ट होगा, ओनली होगा, ऐसे सारे जो, अ, कीवर्ड्स होंगे उसके लिए you should have a very precise knowledge. क्या हमने कहीं पे भी पढ़ा है कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इंडिकेटर कौन है सोशल डेवलपमेंट का? अगर पढ़ा होता कि ऑक्यूपेशन ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है सोशल डेवलपमेंट का, तो ये चीज जो है मैंने आपको बताई होती, क्योंकि ये चीज फिर एक फैक्ट होती। लेकिन ये जब इसको मोस्ट बोल रहा है दैट मीन्स ये इस चीज को एक फैक्ट बना रहा है जो मैंने आपको कहीं नहीं बताया है। तो अगर आपने सोशल इंडिकेटर चैप्टर मेरे वीडियोस देखे हो, समझे हैं, तो आपको आराम से पता होगा हमने ये तो एटलीस्ट कहीं नहीं पढ़ा। हाँ, इंपॉर्टेंट इंडिकेटर हो सकता है, अगर यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिखा होता तो ठीक है, ऑक्यूपेशन इंपॉर्टेंट होता, लेकिन यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखा है तो वो हमने एज अ फैक्ट कहीं नहीं पढ़ा कि ऑक्यूपेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इट इंडिकेट्स पॉपुलेशन ग्रोथ, नहीं, हमने मतलब ऐसा कुछ नहीं है। या it is a most important indicator of youth growth, ये भी हमने कहीं पे नहीं पढ़ा है। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। जब आप ऐसे कीवर्ड्स देखो, एक्सट्रीम कीवर्ड्स लिखा हो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, या ये, अ, ऑल जैसा कहीं पे लिखा होता है, जैसे कहीं एम्बिगुइटी होती है ना, सम ऑफ द थिंग्स या दिस, तो वो आंसर आप सॉल्व करोगे अपनी अंडरस्टैंडिंग पे। लेकिन जो एक्सट्रीम वाले होते हैं ना, अगर आपको इसका एग्जैक्ट ऑप्शन नहीं पता तो मोस्टली गलत होते हैं। फाइन, जैसे यहाँ पे दोनों ऑप्शंस बी भी गलत है, डी भी गलत है, क्योंकि मोस्ट इंडिकेटर इनको ये फैक्ट बनाता है, तो उसके लिए आपको प्रॉपरली पता होना चाहिए। अगर ये फैक्ट होता तो हमने कहीं ना कहीं ये पढ़ लिया होता। तो अच्छा, after one month of his father's death in a car accident, Vinay is experiencing insomnia and is unable to drive a car. He is suffering from, तो ये हमने किस में पढ़े थे? सोशल इविल्स में हमने पढ़ा था ना। तो इसका आंसर क्या होगा? हमने वीडियोस में पढ़ा है, स्लाइड्स में भी है ये। इसका आंसर होगा पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, क्योंकि किसी ट्रॉमा के बाद हुआ है और यूजुअली उसका एक सिम्टम ही होता है कि आपको नींद वगैरह सही से नहीं आती है, जैसे आप यहाँ पे देख लो। <clears throat> पीटीएसडी, तो पीटीएसडी क्या होता है? साइकेट्रिक कंडीशन मैंने आपको कही थी, developed as an aftermath of severe trauma. Trauma कोई हुआ हो उसके बाद एक कंडीशन डेवलप हुई हो जिसमें आपको ऐसा डिस्ट्रेस हो, आपको स्लीपिंग प्रॉब्लम हो रही हो, you may notice these symptoms, ठीक है, या ये ग्रो आउट करते हैं इन सिम्टम्स से, तो सिम्टम्स क्या होती है? डिफिकल्टी फॉलिंग और स्टेइंग स्लीप। तो ये सारी चीजें ये आप आराम से यहाँ से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। तो ये कौन सा क्वेश्चन है आपका? इसका आंसर क्या होगा? पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। ये मैंने अच्छे से आपको सारे एक्सप्लेन किए हुए हैं।
Gambling is is an example of which types of corruption. तो करप्शन के मैंने आपको काफी एग्जांपल्स दी, हमने इकोनॉमिक करप्शन भी देखा, हमने एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शन भी देखा। तो गैम्बलिंग हमने यहाँ पे तो कहीं नहीं पढ़ा, ना हमने यहाँ पे पढ़ा, ये आपकी ब्यूरोक्रेसी से रिलेटेड है। एंड इकोनॉमिक मोस्टली आपके टैक्स वगैरह से, जिसमें टैक्स का कुछ पार्ट इन्वॉल्व होगा उससे रिलेटेड है। गैम्बलिंग को आप बोल सकते हो इंडिविजुअल करप्शन, क्योंकि गैम्बलिंग कौन कर रहा है, आप इंडिविजुअल लेवल पे करते हो, तो आपका मॉरल करप्शन आ सकता है या इंडिविजुअल करप्शन आ सकता है। According to Freud, sexual attraction towards one's towards one's own mother and hatred towards one one's own father is developed in which of the following stage of development. तो ये जो स्टेज ऑफ डेवलपमेंट है ये भी हमने फ्रूड की पढ़ी हुई है इन डिटेल। तो इसमें इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स, ओडिपस कॉम्प्लेक्स अगर आपको याद होगा, ये हमने सारी चीजें पढ़ी हुई हैं। ये मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे, ये फैलिक स्टेज है, तो इसका आंसर फैलिक स्टेज ही है, फैलिक स्टेज में ही ऐसा होता है। ये देखो latency, phallic, anal stage and आपका ऑरल स्टेज। अब आपका क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि ऐसा किस स्टेज में होता है कि सेक्सुअल अट्रैक्शन अपनी माँ की तरफ and hatred towards one's own father is developed. तो वो किस में होता है, वो हमने पढ़ा है, वो हमने फैलिक स्टेज में पढ़ा है, ठीक है। देखो फैलिक स्टेज में क्या होता है, ओडिपस कॉम्प्लेक्स क्या हुआ, sexual feeling towards their own mother and feeling of rivalry for their father, ठीक है। इसी एक सेंटेंस से आपको ये जो है क्लियर हो जाएगा और मैंने आपको वीडियोस में भी ये चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन करी हुई है, ठीक है। तो ये हो गया इसका फैलिक स्टेज होगा। What is the key concept of human rights. अब देखो ह्यूमन राइट्स का क्या की कॉन्सेप्ट है, इसमें कौन सा वाला आएगा। तो ह्यूमन राइट के जो हमने आर्टिकल्स पढ़े हैं एंड ह्यूमन राइट का जो चैप्टर है वहां पे आपको डिग्निटी मैंने हर जगह नोट्स में लिखा हुआ है एंड हमने ये बोली भी है ये बार बार ये बात। अब देखो the concept of human right derives from human dignity, पहली स्लाइड है, तो सोचो हमने वीडियो में कितने अच्छे से मैंने आपको ये सारी चीजें एक्सप्लेन करी है। उसके बाद भी अगर आप ये क्वेश्चन गलत करके आओगे तो फिर किसकी गलती होगी। इक्वालिटी इन डिग्निटी, ये होगा आपका सिलेबस, नरेगा एक्ट, पंचायत हमारा नहीं है, ये भी नहीं है, क्रोमोसोम ये भी नहीं है। And Sandhya has a habit of washing her hands frequently as she fears if she touches anything. मैंने कहा, मैंने जो आपको एग्जाम्पल दी है उससे भी एक क्वेश्चन आया है। ये जो एग्जाम्पल है ओसीडी का है। ओसीडी जब मैंने आपको पढ़ाया, अगर आप वीडियो देखोगे तो मैंने आपको एग्जाम्पल बोली है, कुछ लोगों को आदत होती है बार बार हाथ धोने की, उनको लगता है उनके हाथ नहीं साफ हो रहे हैं, तो ये ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर होता है, ठीक है। ये हुआ आपका। The demand for arbitrary courts to be abolished is a part of which of the Bill of Right? इसका आंसर मुझे खुद नहीं पता, wait let me check. 125 is A.
तो इसका आंसर है इंग्लिश बिल ऑफ राइट। अब देखो कहाँ कहाँ से आपको क्वेश्चंस आते हैं, तो ऐसी कोई सप्लीमेंट्री इन्फॉर्मेशन होगी वो मैं आपको नोट्स में दे दूंगी। अब उसके बावजूद कोई इक्का दुक्का क्वेश्चन ऐसा आ जाए जो ना मैंने पढ़ाया है ना नोट्स में कहीं है, उस चीज़ पे आपको घबराना नहीं है, क्योंकि 90% चांसेस है कि वो क्वेश्चन किसी का भी सही नहीं हुआ होगा। तो उन क्वेश्चन पे आपको टेंशन नहीं लेना, वो आप आराम से स्किप कर सकते हो। इसमें से देखो ऑलमोस्ट 97 टू 98% आपको डायरेक्टली मेरे वीडियो से सॉल्व हो जाएंगे, तो इतना सफिशिएंट है अगर आपका एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए आप इतना सही से करो। और बाकी जो है वो बाकी अंडरस्टैंडिंग जो वीडियोस की है या कॉन्स्टिट्यूशन में हमने कुछ पढ़ा होगा उससे आप सोशियोलॉजी का कोई क्वेश्चन सॉल्व कर सकोगे। तो आपके 99% क्वेश्चन जो है इस जनरलाइजेशन पार्ट से प्लस जो मैं आपको जीके पार्ट पढ़ा रही हूँ उन दो से 80 मार्क्स का आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। वो मैंने आपको भी विद प्रूफ सारी चीज़ें दिखाई। तो ये है आपका। इसके बाद देखते हैं हमारे रिलेटेड कुछ और है। ये जो फंडामेंटल ड्यूटी अभी मैं खुद से ये चीज़ें इसमें इंक्लूड नहीं कर रही हूँ क्योंकि इसका बाद में मैं अलग लेके आऊँगी आपके लिए, अ, वीडियो जीके का, वो हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। अच्छा, which of the following is a character of human rights? तो एब्सोल्यूट इन कैरेक्टर मैंने आपको पॉलिटी में पढ़ा है। एब्सोल्यूट क्या होता है? जो चीज़ आपको बिल्कुल, अ, जिस चीज़ में कोई रेस्ट्रिक्शंस पोज ना कर सके। फंडामेंटल राइट्स से मैंने आपको बताया कि एब्सोल्यूट नहीं होती हैं, इन पे रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस इंपोज होती हैं। मैंने आपको उसमें एग्जांपल दी थी कि आप शाहरुख खान के घर नहीं जा सकते ये बोल के मुझे फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है, वो फंडामेंटल राइट है, ठीक है। वो राइट्स आपको स्टेट के अगेंस्ट मिलते हैं, that means आप पे कुछ रेस्ट्रिक्शन इंपोज की जाएंगी। तो character of human right absolute कोई राइट नहीं हो सकता, कुछ ना कुछ रेस्ट्रिक्शंस आप पे जो है वो इंपोज की जाएंगी। तो क्या ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए एसेंशियल है, स्टेबल इन नेचर है, लॉ ऑफ नेचर है ये? तो they are based on law of nature. ये आप अंडरस्टैंडिंग से भी सॉल्व कर सकते हो एंड I think ये मेरे नोट्स में भी कहीं डायरेक्टली आपको मेंशन्ड होगा। ये देख लो, इन अर्लियर सेंचुरीज ये जो राइट्स हैं were commonly spoken of as natural rights और द राइट्स ऑफ मैन। तो नेचर से भी आप डिराइव कर सकते हो क्योंकि इनको पहले नेचुरल राइट्स ही बोला जाता था, ठीक है, वहीं से डिराइव हुए हैं। तो यहाँ से आप ये आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। Then is your next question. Eight-year-old Diksha is trying to adjust at her new school. She is in which of the following stages of development? तो ये कौन सी स्टेज ऑफ डेवलपमेंट है जो हमने एरिक्सन वाली इसमें पढ़ी हुई है? तो ये देख लो, इसका आंसर होगा, अ, इंडस्ट्री वर्सेस इंफीरियरिटी। मैंने आपको पढ़ाया है इंडस्ट्री जो है इसको उन्होंने क्या कहा था, उन्होंने इसको एंट्रेंस टू लाइफ भी कहा था, जो एरिक्सन ने अपनी स्टेज ऑफ डेवलपमेंट दी थी कि ये वो स्टेज है जिसमें आप नई चीज़ें, मीनिंगफुल पर्पस जो है लाइफ का वो देखना शुरू कर देते हो। जैसे आप यहाँ पे देखो इंडस्ट्री वर्सेस इंफीरियरिटी, इसको लेटेंसी स्टेज भी बोलते हैं। तो रेफर्स टू पर्पस और मीनिंगफुल एक्टिविटी एंड एक क्रूशियल एस्पेक्ट है ऑफ स्कूल ईयर्स एक्सपीरियंस का। मैंने इसको हाईलाइट भी किया है, that means ये जो पार्ट है इसका इंपॉर्टेंट है, यही आपका बाद में क्वेश्चन बना है। क्वेश्चन में भी उन्होंने यही पूछा है स्कूल के रिलेटेड कि adjust at her new school, तो ये क्या इसका आंसर होगा इंडस्ट्री वर्सेस इंफीरियरिटी। आराम से नोट से सॉल्व हो रहा है, ठीक है।
बाद में ये देख लो, white is twenty first June nineteen forty six an important date with reference to UHRD. I guess ये डेट हमने कहीं डिस्कस नहीं करी है, बट देन आपके सिलेबस में यूएन जो है वो सेपरेटली दिया हुआ था। तो ये जो यूएन है इसी के ऑर्गन्स है, ये इकोसोर जिसका आंसर ये है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, तो वो आपको यूएन के अंडर डिटेल में पढ़ना था, तो आई गेस इसीलिए ये क्वेश्चन उन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है। People worry about everything in, अच्छा पीपल वरी अबाउट एवरीथिंग किस वाले ऑर्डर डिसऑर्डर में, जनरलाइज एंजाइटी डिसऑर्डर, ये भी डिस्कस किया हुआ है हमने। इसमें क्या होता है, आप हर चीज़ पे एंक्शियस फील करते हो, ऑल्दो जरूरी नहीं कोई रीजन हो एंक्शियस होने का, but you are you feel anxious over everything, ये चीज़ भी हमने डिस्कस करी है। Ramesh is a leader of a political left party. अब देखो आई डोंट रिमेंबर, लेकिन किसी एक वीडियो में मैंने आपको राइट विंग और लेफ्ट विंग के बारे में बताया था। जो रेगुलर वॉचर्स हैं मेरे तो वो मुझे बता सकते हैं किस वीडियो में मैंने बताया था। Right wing and left wing, right कौन सी पार्टी होती है, जैसे आपकी बीजेपी हो गई, ये थोड़ी कंजर्वेटिविस्ट होती हैं, जो सोसाइटी का ट्रेडिशनल ऑर्डर है ये वो चाहते हैं मेंटेन रहे, कोई चेंज नहीं लाना चाहते। एंड जो आपकी लेफ्ट विंग पार्टी होती है इनका थोड़ा सोशलिज्म वाला एंगल होता है, थोड़ा सोशलिज्म वाली बात करती है कि स्टेट ओनरशिप होनी चाहिए, बाद में वही जो प्रॉफिट्स हैं वो सब में डिस्ट्रीब्यूट होने चाहिए, वो आपकी लेफ्ट विंग आइडियोलॉजी होती है, ठीक है। तो अब वही जो लेफ्ट विंग आइडियोलॉजी वो यहाँ पे यूज करो। क्या क्वेश्चन में पूछा है, Ramesh is a leader of a political left party, he is discussing human rights, ठीक है। He would be discussing mainly which of the following rights, तो कौन से करेगा वो डिस्कस? रिलीजियस राइट नहीं, क्योंकि रिलीजन की बात नहीं करते, इनको होता है स्टेट ओनरशिप, जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है वो भी स्टेट के अंडर आए, तो वो राइट तो नहीं करेगा। Three four and two three cancel. Social rights इसका आंसर है पहले ही वन एंड फोर। अगर आपको सिर्फ ये चीज़ पता हो कि सोशल राइट्स जो है सोशलिज्म की ही बात ये बेसिकली करते हैं, सोसाइटी की राइट्स, आपके लेबर्स के राइट, वो सारे आपकी लेफ्ट विंग आइडियोलॉजी है। तो आप आराम से क्वेश्चन एक ही गो में सॉल्व करोगे, वन एंड फोर इसका आंसर होगा, क्योंकि इकोनॉमी से रिलेटेड है आपकी सोशलिज्म वाला सारा कॉन्सेप्ट, ये हमने पॉलिटी में भी पढ़ा है, इधर socialization स्पेशलाइजेशन में भी मैंने आपको ये बात बताई है, ठीक है। एंड आपका सोशल राइट्स, तो आराम से आप ये क्वेश्चन जो है वीडियो से देख के अपने समझाओगा सॉल्व कर सकते हो। तो ये आपके वन फिफ्टी अगर कुछ रह गए होंगे इसमें जो मैंने डिस्कस नहीं करे हैं, चाहे मेरे वीडियोस में वो आ रहे हो या नहीं आ रहे हो, वो आप मुझे बताओगे, क्योंकि ये चीज़ मैंने आपको सामने से खुद बताई कौन कौन सा क्वेश्चन मेरी वीडियोज़ में आपको नहीं मिलेगा। पर देन मैं आपको सप्लीमेंट्री नोट्स दे दूंगी जहाँ पे कुछ और चीज़ें भी कवर्ड होंगी उन बच्चों के लिए जिनको पढ़ना है, जिनको मेरा इतना पढ़ाना भी ज़्यादा लगता है उनके लिए फिर मैं और कुछ नहीं कर सकती, वो फिर कम पढ़े, उनकी मर्जी। तो till the time I upload next video, bye, take care, have a great day. I hope ये फ्रूटफुल सेशन रहा हो आपके लिए, चीज़ें आपको क्लियर हुई हो। और अभी अगर तक अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आई डोंट नो आप सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हो, क्योंकि वीडियोस आप देख रहे हो, काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आती है उन वीडियोस से जो उन लोगों से जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं करी होती है चैनल। तो इसी के साथ ये वीडियो खत्म होता है। आई होप ये सेशन आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया do like, share and subscribe to this channel. Till the time upload next video, bye bye, take care, have a great day.